हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope दोस्तों सब बढ़िया होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं HDFC bank के best RuPay variant credit cards. जी हाँ दोस्तों, HDFC bank ने as compare to other banks यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा RuPay variant credit card launch कर रखे हैं। तो दोस्तों आपको जो भी इन 7 क्रेडिट कार्ड्स में से अच्छा लगे, आपकी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग फिट हो, आप उस क्रेडिट कार्ड के लिए Apply करके दोस्तों आप इन रुपे वेरिएंट क्रेडिट कार्ड्स का बेनिफिट ले सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने ताकि एक अच्छा HDFC का रुपे वेरिएंट क्रेडिट कार्ड आप ले सकें। दोस्तों चैनल पे यार फर्स्ट टाइम आए तो Subscribe जरूर कर लीजिएगा। ऐसी अमेजिंग क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड फाइनेंशियल वीडियोस आप सबको हमेशा मेरे चैनल पे मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों विदाउट एनी डिले चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला क्रेडिट कार्ड हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है HDFC bank UPI RuPay variant credit card. जी हाँ दोस्तों, इस क्रेडिट कार्ड की ज्वाइनिंग फीस ओनली 250 रुपीज़ है, प्लस टैक्सेस देखिए आप इस क्रेडिट कार्ड को ले सकते हैं। इस क्रेडिट कार्ड के मेजर बेनिफिट्स की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर groceries, departmental stores plus dining वाली कैटेगरीज में दोस्तों आपको अप टू 3% तक का कैश पॉइंट्स देखने को मिल जाता है। यूटिलिटी पेमेंट्स पे दोस्तों यहाँ पर आपको 2% तक का कैश पॉइंट्स मिलता है। दोस्तों इन कैश पॉइंट्स की वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर 1 कैश पॉइंट की वैल्यू 25 पैसे इन्होंने रखी है। तो यहाँ पर दोस्तों काफी अच्छी खासी यहाँ पर कैश पॉइंट्स की वैल्यू भी हमें देखने को मिल जाती है। अगर दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड से पूरे साल भर में आप 25,000 रुपए से ऊपर तक स्पेंड कर देते हैं, जो कि इजीली आप कर देंगे, तो दोस्तों यहाँ पर जो रिन्यूअल फीस है 250 रुपीज वो टोटली यहाँ पर वेव ऑफ हो जाएगी। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड में अच्छा खासा इंटरेस्ट फ्री पीरियड देखने को मिल जाता है अप टू 50 डेज तक का, और इसके साथ ही दोस्तों 1% तक का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ भी ये क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करता है। दोस्तों इस लिस्ट में दूसरा क्रेडिट कार्ड हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है Tata Neu Infinity HDFC bank credit card. जी हाँ दोस्तों, ये को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड है जो कि टाटा के साथ मिलकर इन्होंने लॉन्च किया है। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की ज्वाइनिंग फीस की बात करें तो यहाँ पर 1500 रुपीज देखिए आप इस क्रेडिट कार्ड को ले सकते हैं। दोस्तों ये क्रेडिट कार्ड पहले वीजा वेरिएंट में हमें मिलता था, लेकिन अब ये रुपे वेरिएंट में भी अवेलेबल हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर अगर टाटा न्यू एप्लीकेशन में इस क्रेडिट कार्ड को आप यूज करते हैं और उस एप्लीकेशन पे कुछ भी आप परचेज करते हैं इस क्रेडिट कार्ड से दोस्तों, तो यहाँ पर आपको 10x new coins मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको 10% रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ ही इनकी जितनी भी पार्टनर ब्रांड है उन पे अगर आप शॉपिंग करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर 5% तक के रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं। और यूटिलिटी बिल पेमेंट्स पे भी दोस्तों यहाँ पर आपको 5% तक का रिवॉर्ड रेट देखने को मिल जाता है। दोस्तों रिवॉर्ड पॉइंट्स तो काफ़ी अच्छे खासे यहाँ पर ये क्रेडिट कार्ड आपको दे रहा है, और मान लीजिए आपने काफ़ी अच्छे खासे रिवॉर्ड पॉइंट्स कलेक्ट कर लिए तो दोस्तों आप इजीली इन सभी ब्रांड्स पे आप रिवॉर्ड पॉइंट्स को यूटिलाइज कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात दोस्तों 1 रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू यहाँ पर 1 रुपीज़ रखी गई है इस क्रेडिट कार्ड में, तो ये क्रेडिट कार्ड और भी ज़्यादा वैल्यूएबल हो जाता है। आप चाहे जैसे ही यहाँ पे शॉपिंग कर सकते हैं, रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको डेफिनेटली मिलेंगे और रिवॉर्ड पॉइंट्स की वैल्यू भी बहुत ही ज़बरदस्त है। दोस्तों ये क्रेडिट कार्ड आपको डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्ज एक्सेस की फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है। आपको पूरे साल भर में दोस्तों 8 डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्ज एक्सेस मिल जाते हैं। और इसके साथ ही इंटरनेशनल लॉन्ज एक्सेस की बात करें तो यहाँ पर आपको दोस्तों 4 यहाँ पर लॉन्ज एक्सेस मिल जाते हैं इंटरनेशनल पूरे साल भर में। दोस्तों ये क्रेडिट कार्ड अच्छे खासे इंश्योरेंस बेनिफिट्स भी प्रोवाइड करता है। अगर यहाँ पर आपका एयर एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है तो यहाँ पर आपको 1 करोड़ रुपीस तक का इंश्योरेंस देखने को मिलता है। और इसके अलावा हेल्थ इमरजेंसी में दोस्तों अप टू 15 लाख रुपीस तक का बेनिफिट एज ए इंश्योरेंस ये क्रेडिट कार्ड आपको प्रोवाइड करता है। दोस्तों अगर आप चाहे तो यहाँ पर रिन्यूअल जो फीस है 1500 रुपीज वो टोटली आप रिवॉल्व कर सकते हैं। आपको सिंपली पूरे साल भर में दोस्तों 3 लाख रुपीस तक स्पेंड करने होंगे और आपकी जो रिन्यूअल फीस है वो टोटली वेव ऑफ हो जाएगी। और इसके अलावा 1% तक का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ भी मिलेगा। और दोस्तों अगर आप फॉरेन ट्रांजेक्शन करते हैं, फॉरेन वेबसाइट्स पे शॉपिंग करते हैं तो यहाँ पर जो फॉरेन ट्रांजैक्शन फीस लगती है 2% तक का फॉरेन ट्रांजैक्शन फीस ये क्रेडिट कार्ड चार्ज करता है। दोस्तों तीसरा क्रेडिट कार्ड हमें यहाँ पर Tata Neu plus HDFC bank credit card देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये इन्फिनिटी वेरिएंट से थोड़ा सा डाउन ग्रेड क्रेडिट कार्ड है लेकिन बेनिफिट्स इसमें भी अच्छे खासे देखने को मिल जाते हैं। इस क्रेडिट कार्ड की ज्वाइनिंग फीस की बात करें तो ओनली 500 रुपीज़ प्लस टैक्सेस देखिए आप इस क्रेडिट कार्ड को ले सकते हैं। इस क्रेडिट कार्ड की हेल्प से अगर टाटा न्यू एप्लीकेशन में आप शॉपिंग करते हैं तो अप टू 7% तक का आपको यहाँ पर रिटर्न देखने को मिल जाता है। और इनके जितने भी पार्टनर ब्रांड हैं उन पे अगर आप शॉपिंग करते हैं तो 2% तक का रिवॉर्ड रेट ये क्रेडिट कार्ड आपको प्रोवाइड करता है। इस क्रेडिट कार्ड में भी दोस्तों आपको रिवॉर्ड पॉइंट्स की वैल्यू सेम ही मिलेगी, यानी कि 1 रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू 1 रुपीज आपको देखने को मिल जाती है। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड में भी लॉन्ज एक्सेस मिलता है, डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्ज एक्सेस पूरे साल भर में यहाँ पर 4 आपको देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड में भी आपको रिन्यूअल फीस है वो टोटली वेव ऑफ करने का मौका मिलता है। अगर पूरे साल भर में दोस्तों आप 1 लाख रुपीज तक स्पेंड कर देते हैं तो यहाँ पर जो 500 जो रिन्यूअल फीस है वो टोटली वेव ऑफ हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको जीरो कार्ड लॉस लायबिलिटी की फैसिलिटी मिल जाती है और इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट पीरियड भी अप टू 50 डेज तक का आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड में 1% तक का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ मिलेगा। और फॉरेन मार्कअप फीस की बात करें तो यहाँ पर थोड़ी सी हमें ज़्यादा देखने को मिलती है, 3.5% तक की फॉरेन ट्रांजैक्शन फीस ये क्रेडिट कार्ड चार्ज करता है। दोस्तों फोर्थ क्रेडिट कार्ड यहाँ पर HDFC bank ने इंडियन ऑयल के साथ मिलकर लॉन्च किया है, Indian Oil HDFC bank credit card. जी हाँ दोस्तों, ये को ब्रांडेड एक रूपे वेरिएंट क्रेडिट कार्ड है। इंडियन ऑयल स्टेशन पे दोस्तों आपको अप टू 5% तक का कैशबैक देखने को मिल जाता है। इस क्रेडिट कार्ड के हेल्प से दोस्तों पूरे साल भर में अप टू 50 लीटर तक का फ्यूल आप फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं। ग्रॉसरी और बिल पेमेंट्स वाले सेक्शन पे भी आपको 5% तक का कैशबैक ये क्रेडिट कार्ड देता है। और बाकी सभी कैटेगरीज पे अगर आप 150 रुपीज भी स्पेंड करते हैं तो यहाँ पर आपको 1 रिवॉर्ड पॉइंट ये क्रेडिट कार्ड देगा। दोस्तों फिफ्थ क्रेडिट कार्ड यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है HDFC RuPay Shoppers Stop credit card. जी हाँ दोस्तों, ये एक life time free credit card है। इसमें कोई भी ज्वाइनिंग फीस और रिन्यूअल फीस आपको नहीं देनी होती है। जैसे ही आप इस क्रेडिट कार्ड को लेते हैं दोस्तों तो एज ए welcome benefit आपको 500 रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की हेल्प से अप टू 3000 रुपीज तक कोई भी आप मिनिमम खर्चा करते हैं तो यहाँ पर आपको शॉपर्स स्टॉप का 500 रुपीज़ तक का एक ई वाउचर मिलता है। एज ए माइलस्टोन बेनिफिट अगर इस क्रेडिट कार्ड से पूरे साल भर में आप 2 लाख रुपए खर्च कर देते हैं तो यहाँ पर आपको 2000 रिवॉर्ड पॉइंट्स ये क्रेडिट कार्ड देता है। तो माइलस्टोन बेनिफिट भी इस क्रेडिट कार्ड में हमें देखने को मिल जाता है। अगर पूरे साल भर में आप 2 लाख रुपए खर्च कर देते हैं तो यहाँ पर आपको 2000 रिवॉर्ड पॉइंट्स। दोस्तों ये को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड और यहाँ पर Shoppers Stop private label brands पे दोस्तों अगर आप 150 रुपीज़ भी स्पेंड करते हैं तो यहाँ पर आपको 6x reward points देखने को मिल जाते हैं। और पूरे महीने भर में आप up to 500 reward points collect कर सकते हैं। इस पे भी इन्होंने कैपिंग लगा रखी है। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड में भी 1% तक का फ्यूल सरचार्ज विवॉफ हमें मिलता है और कुछ भी आप बड़ा आइटम परचेज करते हैं और बड़ा एक्सपेंस करते हैं तो इजीली आप उसे EMI में कन्वर्ट करके पेमेंट कर सकते हैं। और इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको कॉन्टैक्टलेस पेमेंट की फैसिलिटी भी इस क्रेडिट कार्ड में दी जाती है। इस क्रेडिट कार्ड में फॉरेक्स मार्कअप फीस थोड़ी सी हमें ज़्यादा देखने को मिलती है, 3.5% तक की फॉरेन ट्रांजैक्शन फीस ये क्रेडिट कार्ड चार्ज करता है। दोस्तों 6 क्रेडिट कार्ड यहाँ पर HDFC bank ने रेलवे के साथ मिलकर लॉन्च किया है। जी हाँ दोस्तों, HDFC bank RuPay IRCTC credit card. इस क्रेडिट कार्ड की ज्वाइनिंग फीस मात्र 500 रुपये प्लस GST देखिए आपको लेनी होती है। और इस क्रेडिट कार्ड से टिकट बुक करते वक्त ओनली 100 रुपीज़ पे अगर आप स्पेंड करते हैं तो यहाँ पर 5 रिवॉर्ड पॉइंट्स ये क्रेडिट कार्ड देता है। और दोस्तों IRCTC की वेबसाइट पे टिकट बुक करते वक्त इस क्रेडिट कार्ड को यूज करते हैं तो यहाँ पर 1% जो ट्रांजेक्शन फीस लगती है वो भी यहाँ पर आप बचा सकते हैं। इस क्रेडिट कार्ड में दोस्तों रेलवे लॉन्ज एक्सेस भी मिलते हैं। पूरे साल भर में आप 8 रेलवे लॉन्ज एक्सेस ले सकते हैं। दोस्तों HDFC bank का स्मार्ट बाय प्लेटफॉर्म है, उसकी हेल्प से दोस्तों टिकट वगैरह आप बुक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक्स्ट्रा 5% तक का कैशबैक भी मिल जाता है। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड में भी काफ़ी अच्छी रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू हमें देखने को मिल जाती है, यानी कि 1 रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू 1 रुपीज़, जो कि काफ़ी अच्छा और इस क्रेडिट कार्ड को और बना देता है। दोस्तों 7th credit card हमें HDFC bank Bharat RuPay variant credit card देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये क्रेडिट कार्ड यूटिलिटी बिल्स और ग्रॉसरी वाले सेक्शन पे आपको 5% तक का कैशबैक प्रोवाइड करता है। इस क्रेडिट कार्ड की हेल्प से दोस्तों यहाँ पर अप टू 3600 रुपीज़ तक पूरे महीने भर में आप बचा सकते हैं इजीली। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की बहुत सारी और Details है, आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, इजीली उस पर विजिट करके सारी Details आप चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, मैं डेफिनेटली उसका आंसर करूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में किसी एक नए टॉपिक के साथ।